नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे मिथुन लगन के अंदर गुरुदेव की महादशा का परिणाम, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा का परिणाम। यानी अगर आप मिथुन लगन के हैं तो गुरुदेव की अगर दशा आएगी, प्रत्यंतर दशा आएगी या अंतरदशा आएगी तो आपको किस तरह के परिणाम देखने को मिलेंगे, इसी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं। सरल तरीके से कम शब्दों में बताऊंगा। जो लोग मिथुन लगन के हैं या फिर कुंडली सीखना चाहते हैं तो वो ये वीडियो उनके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। बहुत सरल तरीके से बताने जा रहा हूं। तो सबसे पहले समझिए मिथुन लगन। अगर लगन में तीन लिखा है, पहले भाव में तीन, तो समझ लीजिए मिथुन लगन। अब गुरुदेव बारह भाव में होंगे, कहीं ना कहीं जरूर होंगे, तो बारह भाव में वो किस तरह का परिणाम देंगे यही मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखिए मिथुन लगन के अंदर गुरु को पूर्ण रूप से कारक नहीं कहा गया है, क्योंकि इसके पीछे रीजन ये है आपस में मित्रता ना होने के कारक। दूसरा, पर मिथुन लगन के अंदर अगर आप गुरुदेव के भाव को देखेंगे तो दो उन्हें महत्वपूर्ण भाव मिले हैं, तो अगर उनका प्लेसमेंट हुआ तो मिथुन लगन के अंदर गुरु भी बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे। तो देखिए उनको दो भाव मिले, एक उनकी है धनु राशि, एक उनकी है मीन राशि, दोनों के स्वामी गुरुदेव। अब वो किस किस चीज को यहां पे कैरी करते हैं, मतलब किस चीज को वो कंट्रोल करते हैं, तो वो गुरुदेव कंट्रोल करते हैं सातवें भाव को और बारहवें भाव को। सातवें भाव से रोजगार को, वैवाहिक जीवन को देखते हैं खासतौर से, और खासतौर की अगर मैं बात करूं दसवें भाव से आपके रोजगार को, मान सम्मान को, व्यवसाय को, नौकरी को देखते हैं। तो दो महत्वपूर्ण भाव मिले हैं गुरुदेव को, तो अगर उनका प्लेसमेंट अच्छा हुआ तो वो जातक को फायदा मिलेगा। तो कहां पे मिलेगा? जहां पे मैंने टिक लगाया है उस भाव में फायदा मिलेगा, जहां पे मैंने क्रॉस लगाया उसमें जातक को नकारात्मक फल यानी खराब फल देखने को मिलेंगे। अब पहले मैं बता रहा हूं कहां पे अच्छा फायदा मिलेगा और उसके बाद बताऊंगा वो फायदा क्या होगा। तो जैसे अगर गुरुदेव लगन में है मिथुन राशि के अंदर तो फायदा मिलेगा जातक को, गुरु की दशा अंतर्दशा जातक के लिए फायदेमंद होगी। दूसरे भाव में ऊंच के हो जाते हैं कर्क राशि में, यहाँ पे भी जातक को गुरु की दशा अंतर्दशा में फायदा मिलेगा। वो फायदा क्या होगा वो उसके बाद बताने जा रहा हूं। तीसरे भाव में भी संघर्ष जरूर दर्शा देंगे, पर मित्र राशि में होने के कारण जातक को फायदा। चौथे भाव में कन्या राशि में भी गुरुदेव फायदा देंगे जातक को। तुला राशि में भी त्रिकोण में होने के कारण केंद्र के स्वामी त्रिकोण में, तो जातक को फायदा, विशेष लाभ। छठे भाव में जातक को बिल्कुल फायदा नहीं, क्योंकि छठा, आठवां, बारहवां मृत्यु तुल्य कष्ट त्रिक भाव में दुर्घटना हानि को दर्शाते हैं। इसमें अगर गुरुदेव हैं तो फायदा नहीं मिलेगा जातक को। तो सातवें भाव में गुरुदेव हंस नामक योग बनाया हुआ है, पंच महापुरुष राजयोग, तो जातक को यहाँ पे फायदा मिलेगा, गुरु यहाँ पे है, बहुत फायदा मिलेगा। आठवें भाव में यहाँ पे जातक को बिल्कुल फायदा नहीं मिलेगा। एक तो तिरिक भाव, जैसे मैंने बोला आठवां भाव ऑब्स्टेकल्स को, कष्ट को दर्शाता है, और यहाँ पे गुरुदेव नीच के भी हो गए तो जातक को बिल्कुल भी फायदा नहीं मिलेगा। वरन व्यापार में दिक्कत होगी, गुरुदेव व्यापार को दर्शा रहे हैं तो व्यापार में दिक्कत होगी, और यहाँ पे शादी को तोड़वाने का काम करेंगे, मानसिक रूप से अशांति, परेशानी, ऑब्स्टेकल्स, गुरुदेव की दशा अंतर्दशा प्रत्यंतरदशा जातक के लिए बहुत ही हानिकारक होगी।
नवम भाव में अगर गुरुदेव हैं तो जातक को यहाँ पे फायदा मिलेगा, क्योंकि कुंभ राशि में है पर भाग्य भाव में है और केंद्र के भाव त्रिकोण से संबंध बना के फायदा देंगे आपको। दसवें भाव में भी अपनी खुद की राशि में, मीन राशि में, यहाँ पे भी पंच महापुरुष राजयोग बना दिया, कौन सा? हंस, तो यहाँ पे भी जातक को फायदा मिलेगा। तो ग्यारहवें भाव में भी लाभ में वृद्धि करेंगे, अपनी मित्र राशि में है तो यहाँ पे जातक को फायदा। और बारहवें भाव में बिल्कुल भी फायदा नहीं देगा, जातक को मानसिक अशांति और हानि को दर्शाते हैं। तो छह आठ बारह इन भावों में गुरुदेव जातक को रिजल्ट नहीं देंगे। इसके बाद गुरुदेव जहां पर भी बैठेंगे जातक को फायदा ही देंगे अपनी महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में। अब लगन में वो दिग्बली होते हैं तो जातक होशियार होगा, ज्ञानवान होगा, धार्मिक होगा, वैवाहिक जीवन का सुख होगा, रोजगार में वृद्धि होगी, जिंदगी के अंदर मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, कीर्ति प्राप्त करेगा। जहां जहां गुरु की दशा जाएगी वहां पे फायदा। जैसे यहाँ पे दृष्टि पुत्र का भी योग बनाएगा, साथ साथ यारदास अच्छी, पढ़ाई का अच्छा योग होता है और जातक को अपने भाग्य का साथ मिलेगा, पितर के साथ, पिता के साथ संबंध अच्छे होंगे, साथ ही साथ जातक को धार्मिक के साथ साथ भाग्य का पूर्ण रूप से साथ मिलेगा। दूसरी बात, गुरु यहाँ पे दूसरे भाव में ऊंच के हो जाते हैं तो जातक को फायदा, कम शब्दों में बताने जा रहा हूं, फायदा तो भाग्य का साथ मिलेगा जातक को, रोजगार में वृद्धि और साथ ही साथ वैवाहिक जीवन में फायदा, जातक का रोजगार बढ़ेगा, साथ साथ सेविंग बहुत अच्छी करेगा जातक, ऑब्स्टेकल्स को खत्म करेगा। गुरु के दशा अंतर्दशा के लिए जातक के लिए फायदेमंद होगी और जातक विशेष धन का धन अर्जित करेगा। तीसरे भाव में परिश्रम जरूर करा देंगे गुरुदेव, पर जातक को फायदा मिलेगा, भाग्य का साथ मिलेगा। मेहनत करने के बाद जातक अपने रोजगार को बढ़ाएगा। चौथे भाव में भी जातक को तमाम सुख, तमाम सुख में वृद्धि, रोजगार की दृष्टि से, साथ साथ वैवाहिक जीवन की दृष्टि से फायदा। ये रोजगार और वैवाहिक जीवन में इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि दोनों गुरुदेव को मिले हुए हैं और जहां बैठे हैं वहां का भी विशेष लाभ देंगे। चौथा भाव तमाम सुख को दर्शाता है तो सुख में वृद्धि। पांचवा भाव संतान की दृष्टि से, पढ़ाई की दृष्टि से, मानसिक संतुलन की दृष्टि से जातक को फायदा होगा। रोजगार में भी और वैवाहिक जीवन में भी जातक को फायदा होगा। अपनी खुद की मर्जी से शादी होने के योग दर्शाएंगे गुरुदेव अगर पांचवें भाव में है। छठे भाव में कष्ट देंगे, पेट को लेकर समस्या बनाएंगे, यहाँ पे साथ साथ किडनी और लीवर को लेकर थोड़ी दिक्कत बन सकती है, मानसिक रूप से हानि, गुप्त शत्रु, पढ़ाई में दिक्कत, परेशानी, वैवाहिक जीवन में दिक्कत, साथ साथ रोजगार में भी अनस्टेबिलिटी, मतलब स्थिर नहीं रहेगा। सातवें भाव में यहाँ पे हंस नामक पंच महापुरुष राजयोग बना दिया, विशेष कर से शादी के बाद जातक को लाभ मिलेगा, तमाम सुख की प्राप्ति, रोजगार में वृद्धि, जिंदगी के अंदर जातक को गुरु की दशा अंतर्दशा में विशेष लाभ। आठवें भाव में ऑब्स्टेकल्स, जैसे मैंने पहले बताया, कष्ट ही कष्ट देखने को मिलेंगे मानसिक और शारीरिक रूप से, भाग्य की दृष्टि से, वैवाहिक जीवन की दृष्टि से या फिर रोजगार की दृष्टि से। नौवें भाव में गुरुदेव खासतौर से भाग्य का साथ मिलेगा जातक को, और किसमें किस तरह का साथ होगा वो भाग्य, किस भाग्य अगर साथ देगा तो किसमें, तो वैवाहिक जीवन की दृष्टि से और रोजगार की दृष्टि से जातक को भाग्य का साथ मिलेगा। दसवें भाव में गुरु अपनी खुद की राशि में पंच महापुरुष राजयोग बना दिया तो जिंदगी के अंदर मान सम्मान तो प्राप्त करता ही है, रोजगार या नौकरी में भी उच्च कोटि का सुख प्राप्त करता है। ग्यारहवें भाव में गुरु अपनी मित्र की राशि में होने के कारण लाभ को दर्शाएगी, तो किस किस तरह का लाभ, रोजगार में वृद्धि को दर्शाएगा। साथ ही साथ वैवाहिक जीवन के बाद भी जातक को लाभ दर्शाता है। पार्टनर के साथ जातक अगर काम करेगा तो फायदा होगा उसमें, लाभ में विशेष, रोजगार में विशेष लाभ मिलेगा। मित्रों का और बड़े भाई बहनों का भी पूर्ण रूप से सुख। बारहवें भाव में मानसिक अशांति, पढ़ाई पढ़ाई छूटने का जो बना, बनता है और वैवाहिक जीवन में और रोजगार में भी दिक्कत बनती है। तो ये मैंने गुरु के आपको बताया किस भाव में किस तरह का परिणाम देंगे गुरु अपनी महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में। अब आपको ध्यान रखना है किस किस चीज का, ये तो मैंने आपको मोटे तौर पे बता दिया, पर आपको अगर जानना है कि गुरुदेव अगर परसेंटेज, मतलब अगर सकारात्मक फल दे रहे हैं वो किस परसेंटेज में दे रहे हैं, या फिर वो अपने नकारात्मक फल दे रहे हैं, खराब फल दे रहे हैं तो वो किस परसेंटेज में दे रहे हैं, उसके लिए आपको देखना होगा गुरुदेव किस भाव में है, किस राशि में है, नवमांश में क्या स्थिति है, चलित कुंडली में वो कैसे हैं, षडबल में क्या स्थिति है, क्या कितना अंश है गुरुदेव का, किस ग्रह के साथ युति बनाए हुए हैं, किस ग्रह के साथ दृष्टि बनाए हुए हैं। तो इन चीजों का आपको ध्यान में रखना। इस कुंडली के अंदर विशेष में आप इनका रत्न पहन सकते हैं, मिथुन लगन के अंदर भी आप पहन सकते हैं, चाहे लग्नेश बुध भी हो, पर प्रैक्टिकली आप देखोगे तो यहाँ पे गुरुदेव का रत्न पुखराज आप पहन सकते हैं। सिर्फ आपको नहीं पहनना छठे आठवें बारहवें में, अदरवाइज गुरु का रत्न आप इनमें पहन सकते हैं। छठे आठवें बारहवें में अगर गुरुदेव है तो गुरुदेव का बीज मंत्र या गुरु का दान करना अत्यंत फायदेमंद होगा। जैसे चने की दाल का दान कर सकते हैं बृहस्पतिवार को, गाय को खाना खिला सकते हैं बृहस्पतिवार के दिन, पीले वस्त्रों का दान कर सकते हैं, ये दान है। और गुरु का बीज मंत्र ओम ब्रह्म बृहस्पति नमः, इसका आप जाप कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत सरल तरीके से कम शब्दों में आपको बताने की कोशिश करी मिथुन लगन के अंदर गुरुदेव का दशा। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।